सर ये सब सवाल है अभी रहूल कांधी ने हिंदू समाज को इंसक बताया है कि नफरत ख़लाते हैं जखरते हैं इसे करते हैं इस पर बड़ा बीवात भेला हुआ है संसमाजी नाराज है बुच्जीवी नाराज है इस मार में आप जुकि एक जिस पद पर है उसकी बड़ी गर ने करते हैं यह जो बात आप बता रहे हो कि रहूल गांधी ने यह कह दिया कि दक लुगो निसा शची नहीं रहा है उसको नकाल करके देखा। कि उन्होंने हिंदु धर्म के विपरीद कोई बात कही है उनके आधे वक्तवे को अंश को निकाल करके और उसको फैला करके ये हम समझते हैं कि अपराद है, दुस्परिचार है और ऐसा करने वाले को दंडित किया जाना चाहिए चाहे वो पत्रकार और चैनल ही क्यों नहीं गलत है उस व्यक्ति ने जो बात कही ही नहीं है उसके लिए उसका विरोध करना और उसके लिए उसको दोशे बनाना सही नहीं है उन्होंने साफ कहा कि हिंदू ऐसा नहीं कर सकता बहुत साफ कहा, हिंदू हिंसा नहीं कर सकता बाद में उन्होंने कहा, कि जो लोग अपने सामने जो अमुक पार्टी के सरकार के लोग हैं उनको देख करके कहा, कि आप लोग अपने आपको हिंदू कहते हो और हिंसा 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 नफरत कहलाते हो तो उनका कहना जो उस पार्टी विशह इसके लिए था हिंदू समाज के लिए उन्होंने पहले ही इसके ठीक पहले जो वक्त अभी दिया है उसमें हिंदू की बात कही है तो हमने पूरी बात देख ली इसलिए हमारे मन में उसके लिए कोई ब्राइब